नमस्ते मेरा नाम डॉक्टर प्रीतम जेन है और मैं एक कैंसर स्पेशिलिस्ट मेडिकल उंकॉलेजिस्ट हूँ जो मुंबई में प्रैक्टिस करता हूँ मैंने MD in Internal Medicine की है उसके बाद TM सुपर स्पेशालिटी मेडिकल उंकॉलेजी में की है इस वक्त में मुंबई के टॉप हॉस्पिटल जैसे सैफी हॉस्पिटल, ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल, बॉंबे हॉस्पिटल, वुखार हॉस्पिटल, भाटी हॉस्पिटल मैं ये हॉस्पिटल में इस वक्त कैंसर पेशिंस का ट्रीटमेंट करता हूँ आज मैं आपको colon cancer के बारे में कुछ बताना चाहूंगा colon, colon मतलब intestines और intestines जो हम हिंदी में आतली, जो आतों के बारे में कहते है generally अगर cancer colon से आता है या intestines के कोई भी हिस्सा जैसे की colon, rectum, ascending colon हो या descending colon हो इन किसी भी intestines के मैंसे जब एक cancer उत्पन होता है उसको हम colon cancer कहते है ये cancer एक जानलेवा होता है और ये ज़रूरी है हमारे लिए कि ये cancer के symptoms क्या क्या होता है और कब आपको ये warning signs देती है और आपको immediately आपके cancer specialist के पास जाके इसके investigate करना चाहिए generally अगर किसी इनसान को colon cancer होता है तो initially उनके symptoms काफी vague होते है जैसे कि पेट में दर्ध होना या फिर कब जो होना या फिर stool जो होता है वो ठीक तरह से form नहीं होता है और उनके habits change होते रहते है कभी कब जो होता है कभी diarrhea lose motions होता है तो जब आपको लगता है कि आपके bowel के habits जो आतरी के habits बदल चुके है तो आपको ये एक warning sign हो सकता है और आपको colon cancer के लिए screen करना जुरूरी है इसके लिए इसके अलावा अगर आपको कभी भी bleeding होती है रेक्टम से एनी bleeding कोई भी किसी भी प्रकार के bleeding होता है जहां नीचे से खून निकलता है जब आप bathroom जाते हो तो आपको उस वक्त बहुत ही ध्यान रखना है कि ये एक abnormal चीज़ है ये एक warning sign है और आपको intestines colon के अंदर गांट हो सकती है जिसके तुरू वो bleeding हो रहा है कई बार patients को ज़्यादा symptoms होते नहीं है बस हलका सा ball habits change होते रहते लेकिन उनका hemoglobin drop होते रहता है क्योंकि वो नीचे से bleeding हो रही है और ज़रूरी नहीं कि वो bleeding हर बार दिखे आपको तो अगर आपको आपका खून कम होते जा रहा है और कुछ दूसरा कारण नहीं मिल रहा है या आपको iron की कमी है तो शायद आपके आतली के अंदर खून बह सकता है और आपको pollen cancer हो सकता है इसके अलावा सबसे common हम देखे जाते है कि उनका वजन continuously कम होते रहता है भूगनी लगती है थकान लगती है यह सारे चीजे भी symptoms साथ में आने शुरू हो जाते है अगर आपका weight loss significant है significant weight loss मतलब अगर आपका 10% से weight घटा है baseline से तो आपको immediately चोकरना रहना है और आपको colon cancer के लिए investigate करवाना चाहिए तो यह सारे general symptoms होते है early stage में शायद कोई symptom ना हो और कई बार incidentally detect होता है किसी और वज़े से शायद आपने colonoscopy की होगी और वहाँ पे वो आपका you know polyp या cancerous tumor detect होता है advanced stage में generally patients को भूग नहीं लगती weight loss बहुत significant हो जाता है उनको पीलिया होना शुरू होता है और कई बार आतली जो होती है colon intestines वो block हो जाते है और अगर यह cancer सब जगे spread हो जाता है तो आपको bones pain होता है lungs में spread हो जाएगा तो breathing difficulties होती है कभी-कभी brain में भी spread हो सकता है तो यह सारे advanced features है और आपको यह सारे warning signs cutting stage में detect कर दोगे तो यह cure भी हो सकता है इसके लिए आपको important investigations करना पड़ता है जो हम colonoscopy के नाम से जाते हैं generally अगर आपके personal risk factors है यह आपके family में history है colon cancer की यह आपके ball habits ठीक तरह से नहीं है तो आपको colonoscopy screening ज़रूर करनी है normally 50 साल की उम्र और अबोव उनको colonoscopy screening guidelines के में माध्यम में उनको किया जाता है generally हर 3 साल से 5 साल में एक बार colonoscopy करना चाहिए और अगर आपके symptoms कम नहीं हो रहे तो आपको immediately करना चाहिए इसके अलावा sigmodoscopy भी होता है city scan भी हम करते और आपके stool का test भी होता है तो ये सब colon cancer के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ प्लीज जानियेगा कि अगर आपको पेट में दर्द है आपको कबज है आपको bleeding हो रही है weight loss हो रहा है आपकी उम्र 50 साल की उम्र और अधिक है तो आपको colon cancer के बारे में alert होना है क्योंकि ये अगर early stage में diagnose होगा तो आप इसको cure कर सकते हैं धन्यवाद